proportional. जितना आपने एंगल ट्विस्ट कर दिया, जैसे बाजू को ज्यादा घुमा दिया, यहां से ज्यादा घुमाया, तो उसके बाद वो नहीं घूमता, क्योंकि जितना टॉर्क आप यहां से बना रहे हो वो उतना वहां बना रहा है। तो जितना एंगल ट्विस्ट आपने कर दिया है उतना ज्यादा वो टॉर्क होता है। तो ये जो टॉर्क बना, ये तो बना मैग्नेटिक फील्ड के कारण, torque due to magnetic field. ये जो स्प्रिंग है इसका torque is proportional to phi. Phi is angle of twist. जितना आपका सिलेंडर ट्विस्ट हो चुका होगा उतना नीचे से वो रिस्टोरिंग टॉर्क लगेगा। और इक्वालिटी साइन लगाएंगे तो ये के फाई, ये आपका रिस्टोरिंग टॉर्क है। पहले ऐसे था, जीरो रीडिंग है, आपका स्केल जो बना हुआ है यहाँ पे आप मान लें कि जीरो रीडिंग है, तो इसके कारण से मैग्नेटिक फील्ड के कारण टॉर्क कैसे लगेगा, नीचे वाला अपोज करेगा। एक पॉइंट पर torque applied by magnetic field and restoring torque will be equal. उस टाइम पे जहां ये रुकेगा वो रीडिंग आपकी करंट की आ जाएगी। ठीक है, तो आप रिस्टोरिंग टॉर्क और इस टॉर्क को बराबर करेंगे, K phi equal to NIAB phi हो गया आपका NAB by K into I. Number of turns constant, area of loop is constant, magnetic field का magnitude is constant, K is constant, सारे कांस्टेंट हैं। तो जो आपका फाई है, जो ट्विस्ट हुआ, ये जो निडल ट्विस्ट हुई है, वो प्रोपोर्शनल हो जाएगा करंट के। तो कैलिब्रेट कर लेंगे और आपका करंट फाई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। नोट डाउन कर लेंगे।
सर, इसमें जैसे मैग्नेटिक फील्ड परपेंडिकुलर बताया है, तो बाकी जो रेडियल लाइंस हैं इनके कारण उसके ऊपर नहीं टॉर्क बनेगा?
मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो आप बाकी बोल रहे हैं उसका कैंसलिंग इफेक्ट कुछ होना चाहिए। एग्जैक्टली यहाँ पे मैंने इसको एनालाइज ऐसे किया नहीं, ये आप कह रहे हैं कि बाकी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का क्या हुआ।
लाइन तो फाई तो सभी से ही क्लॉकवाइज है।
यहाँ पे ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन आपके लिए होमवर्क है, मैं भी चेक करता हूँ उसको एक बार कि exact magnetic field lines draw करेंगे तो वो नेट बन रहा है क्या या कुछ कैंसिलिंग इफेक्ट हो रहा है क्या। ठीक है, सवाल समझ में आया इनका? ये कह रहे हैं कि बाकी मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स भी तो एक्ट कर रही है, उनका टॉर्क क्यों नहीं बना? तो आप एक बार ट्राई करना, मैं भी ट्राई करता हूँ।
इसमें I current.
हाँ, I is current, हाँ जी, N is number of turns, ये नंबर ऑफ टर्न्स। हाँ जी, इतना क्लियर है? एक बार पूरा मैं दोबारा से कंक्लूड कर रहा हूँ। अरेंजमेंट आपको क्लियर है, एम क्या है, अमाउंट ऑफ करंट को आपको मेजर करना है, आपका torque on current carrying loop का प्रिंसिपल लगेगा। जो आपकी मैग्नेट्स हैं वो इस तरीके से है, मैग्नेटिक फील्ड रेडियल है, आपका रेडियल मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है। रेडियल मैग्नेटिक फील्ड की खास बात ये थी कि magnetic dipole moment and field is perpendicular. तो यहां पे जब टॉर्क लिखोगे, torque is M cross B, M B sine 90 आ जाएगा, हर जगह एम बी बन जाएगा। Magnetic dipole moment M is nothing but I into A, एक लूप का एन टर्न्स होंगे तो N I A into B, ये टॉर्क आ गया। जब ये टॉर्क इसके ऊपर लग रहा है तो नीचे वाला जो स्प्रिंग है वो आपका ट्विस्ट होने पे रिस्टोरिंग टॉर्क बना रहा है। तो restoring torque is proportional to phi, angle of twist. Angle of twist पे डिपेंड करेगा, तो this torque equal to K phi, इसको उससे इक्वेट करेंगे, जहां पे दोनों टॉर्क बराबर हो जाएंगे वहां पे वो निडल रुक जाएगी और उतनी आपकी करंट की रीडिंग हो जाएगी। इक्वेट किया तो phi is proportional to I, जितना ज्यादा करंट उतना ज्यादा आपकी निडल घूम जाएगी। This is all about moving coil galvanometer, कि करंट के प्रोपोर्शनल में आपकी रीडिंग आएगी।
सर अगर ये स्प्रिंग ना लगा होता तो सभी करंट पे 100% डिफ्लेक्शन आ जाता।
क्या करें,
अगर स्प्रिंग नीचे ना होता तो चाहे कितना भी करंट हो सभी पे 100% डिफ्लेक्शन आएगा।
स्प्रिंग नीचे ना होता अच्छा, आप कह रहे हैं कि ये यहां तक आ जाता है ऐसा? मेरे हिसाब से तो रुकता ही नहीं। रुकता कैसे नहीं? क्योंकि magnetic dipole moment tries to align along the direction of field, तो वो तो वहां तक जाता है ना, वहां तक जाता, फिर मोमेंटम होता उसके अंदर, फिर घूमता आगे जाता, तो वो ऑसिलेट करता है बेसिकली, अगर रिस्टोरिंग टॉर्क ना होता तो। लिख लिया? सब कर दूं? मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर के साथ अटैच दो और क्वांटिटीज डिफाइन की गई हैं। एक है सेंसिटिविटी ऑफ गैल्वेनोमीटर। आपने देखा phi equal to NBA by K into I है। यहां पे मैं phi by I को एक साइड लेके आ रहा हूं और NBA by K को एक साइड लेके जा रहा हूं। ये टर्म क्या है? जो आपका ट्विस्ट है उसको आप डिफ्लेक्शन भी बोलते हैं, डिफ्लेक्शन इन निडल। तो इस टर्म को क्या बोलेंगे आप? Deflection per unit current. अगर एक यूनिट करंट के लिए डिफ्लेक्शन ज्यादा हो तो क्या आपका गैल्वेनोमीटर ज्यादा सेंसिटिव है? अगर मान लो मैं 1 यूनिट मान रहा हूं कि 1 माइक्रो एम्पियर है ना, एक गैल्वेनोमीटर 1 माइक्रो एम्पियर करंट के लिए 30 डिग्री रोटेट करता है और दूसरा 60 डिग्री रोटेट करता है। तो 60 डिग्री है, उसके बीच में कई सारी रीडिंग्स और आप फाइन रीडिंग ले सकते हो कि कितना मेजर हुआ। तो जितना ज्यादा डिफ्लेक्शन पर यूनिट करंट रहेगा उतना ज्यादा आपका गैल्वेनोमीटर सेंसिटिव रहेगा। तो sensitivity of galvanometer is defined as deflection per unit current. समझ में आया क्या?
अब यहां पे आप मान लें स्प्रिंग का जो कांस्टेंट है के, वो गिवन है, फिक्स है, B is also fix, A is also fix, सब कांस्टेंट है। क्या नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाने से गैल्वेनोमीटर की सेंसिटिविटी बढ़ेगी? बढ़ेगी। अगर आप ज्यादा उससे रैप करोगे वायर, ज्यादा राउंड्स, तो आपका ज्यादा सेंसिटिव गैल्वेनोमीटर होगा। तो आप लिख सकते हैं कि sensitivity increases on increasing N। N को इंक्रीज करने से आपकी सेंसिटिविटी बढ़ती है। सेंसिटिविटी को एक तरीके से और डिफाइन करते हैं वोल्टेज के टर्म्स में। ये एक तरीका है सेंसिटिविटी डिफाइन करने का, एक तरीका और है, वो है फाई बाय we. जैसे यहाँ पे फाई बाय I निकाला है आपने, वो है deflection per unit voltage difference, potential difference. अगर आप फाई बाय we बनाएंगे तो ये बनेगा NBA K I by V, I think. कुछ नहीं किया, इस टर्म में दोनों साइड we से डिवाइड किया है। तो आप बताएं आई बाई we का टर्म क्या बनेगा आर के टर्म्स में, रेजिस्टेंस के टर्म्स में? 1 बाई are, क्योंकि I equal to V upon R, और यहाँ पे आपको आई बाई we बनाना है, तो I by V is 1 by R। तो यहाँ पे इसकी जगह मैं 1 बाई are put कर दूं, NBA by K 1 by R। इसको भी आप सेंसिटिविटी बोलते हैं, वोल्टेज सेंसिटिविटी बोल सकते हैं, वोल्टेज सेंसिटिविटी। अगर B, A और K constant है तो आप बता दें कि नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाने पे वोल्टेज सेंसिटिविटी बढ़ेगी, घटेगी या उतनी रहेगी? बढ़ेगी। क्या नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाने पे R नहीं बढ़ेगा? उसी प्रोपोर्शन में बढ़ेगा। जितनी आपकी लेंथ बढ़ जाएगी उतना ही R भी बढ़ जाएगा, because R is rho L upon A। तो नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ गए तो आपका R भी बढ़ जाएगा, R भी बढ़ जाएगा, N भी बढ़ जाएगा। तो आइए आपकी ये वाली voltage sensitivity number of turns बढ़ाने पे नहीं बढ़ती। तो आप नोट डाउन कर लें, voltage sensitivity does not change on increasing number of turns.
Voltage sensitivity does not change on increasing number of turns because resistance increases in same proportion. Resistance increases in same proportion. ये आपका है moving coil galvanometer. Moving coil galvanometer की दो बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशंस हैं। मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर को एमीटर के फॉर्म में यूज करना और वोल्ट मीटर के फॉर्म में यूज करना। यहां तक क्लियर है? Galvanometer as ammeter, galvanometer as ammeter का काम क्या होता है? मीटर की दोनों वैसे वो होती है आपकी स्पेलिंग, RE भी होती है, ER भी होती है, वो ब्रिटिश और अमेरिकन जो भी रहती है, पर आप जो भी इसको ये समझें। गैल्वेनोमीटर एज एमीटर आपका करंट मेजर करता है और वोल्ट मीटर आपका पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करता है। किसी सर्किट में अगर आपको करंट मेजर करना है तो आप एम मीटर को सीरीज में लगाते हैं। अगर आपको इसके अंदर करंट मेजर करना है तो एम मीटर को आप सीरीज में लगाएंगे। एम मीटर आपका सीरीज में लगता है टू मेजर करंट। अगर आपको किसी रेजिस्टर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है तो वोल्ट मीटर पैरेलल में लगता है।
अब ये एम मीटर गैल्वेनोमीटर पे कैसे बनता है वो देखते हैं। एम मीटर का जो इक्विवेलेंट डायग्राम है वो क्या है, गैल्वेनोमीटर है, गैल्वेनोमीटर में वायर है तो उसका कुछ रेजिस्टेंस होगा, उसको हम बोलते हैं RG। Galvanometer के पैरेलल में एक हम शंट रेजिस्टेंस लगाते हैं RS। Shunt resistance का मतलब होता है, शंट रेजिस्टेंस का मतलब होता है लो रेजिस्टेंस इन पैरेलल। अगर कहीं पे पैरेलल में लो रेजिस्टेंस लगाया जाए उसको बोलते हैं शंट रेजिस्टेंस। ऐसा क्यों किया है देखते हैं एक बार। अगर मैं गैल्वेनोमीटर को सीधा लगाता यहाँ पे, फॉर एग्जांपल मेरा यहाँ पे ये है 10 वोल्ट और रेजिस्टेंस है 2 ओम, तो एमीटर नहीं लगा होता, यहाँ पे कुछ भी नहीं लगा होता, तो मेरा करंट होता 10/2 5 एम्पियर। अगर मैंने यहाँ पे डायरेक्टली गैल्वेनोमीटर लगाया जिसका भी सब्सटेंशियल रेजिस्टेंस था, तो मेरा जो करंट बनेगा अब I 10/2 plus RG हो जाएगा। जो नापना था वही बदल गया। मैं फीता लेके गया आपकी हाइट नापने, आप हनुमान जी की तरह बड़े हो गए, है ना, छोटे हो गए। तो वो हमें चेंज नहीं होने देना। तो चेंज नहीं होने देने के लिए क्या करना है, आपने गैल्वेनोमीटर में एक पैरेलल में शंट रेजिस्टेंस लगाना है। उससे क्या होगा, आपका जितना करंट यहां से आ रहा था, ये रेजिस्टेंस बहुत कम है, बहुत कम है, तो मैक्सिमम करंट यहां से चला जाएगा और वहां से आ जाएगा, इसके अंदर बहुत कम करंट जाएगा। अब देखते हैं कि अगर ऐसा कर दिया, पैरेलल में कम रेजिस्टेंस लगा दिया, तो दोनों का नेट इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैसे बनता है देखते हैं। In this case R equivalent is RG RS RG plus RS। अब RS is very small as compare to RG, Can we neglect this term? यहां पे नेग्लेक्ट कर दिया, ऊपर से जी कट गया, तो R equivalent becomes almost equal to RS and RS is very small. जब आपका R equivalent RS होगा, RS बहुत कम होगा, तो जो करंट नापना है उसमें बहुत ज्यादा बदलाव नहीं आएगा। ठीक है, तो ऐसा इसलिए करते हैं। ऐसे आप क्या करते हैं, तो याद करने का तरीका, एमीटर सीरीज में लगता है। एमीटर का क्या कंस्ट्रक्शन है, एमीटर सीरीज में है तो शंट पैरेलल में लग गया। क्लियर है?
गैल्वेनोमीटर में करंट बहुत कम गया मतलब तो फिर उसने मापा कैसे?
हाँ, बहुत कम गया है। मापा ये कि वो प्रोपोर्शनल रहेगा। अगर फॉर एग्जांपल मैं कैलिब्रेट कर लूंगा, है ना, अगर मान लो यहाँ पे 1 एम्पियर था तो इसके अंदर गया 0.001 एम्पियर, मैं कैलिब्रेट कर लूंगा उस हिसाब से, अपनी रीडिंग्स को कैलिब्रेट कर लूंगा। मेन एम है कि आपका करंट चेंज नहीं होना चाहिए। इसको देख लें आप, यहाँ पे आपका वोल्ट मीटर पैरेलल में है, वोल्ट मीटर का जो इक्विवेलेंट डायग्राम है, गैल्वेनोमीटर लगाया, गैल्वेनोमीटर लगाया आपने, गैल्वेनोमीटर के साथ में आपने इसका रेजिस्टेंस RG जो इसके अंदर ही था बाहर दिखाया गया है, साथ में एक और रेजिस्टेंस लगा दिया R dash, high resistance, इसको बोलते हैं वोल्ट मीटर। ये पूरा था आपका, ये एमीटर था, ये आपका वोल्ट मीटर है। यहां पे ऐसा क्यों किया है, अब देखो सेम केस यही भी है। E को मान लो E is 10 volt, R is 2 ohm, I equal to V upon R, 10 by 2 5। इतना करंट आपका यहां से जाना है। अगर आपने पैरेलल में कोई रेजिस्टेंस लगाया है, इसके अक्रॉस आपको पोटेंशियल डिफरेंस नापना है। Potential difference across this will be IR। IR तो इसके पैरेलल में बहुत बड़ा रेजिस्टेंस होना चाहिए, so that most of the current passes through this. इसके थ्रू ही पास करे तो IR आपका चेंज ना हो, पोटेंशियल डिफरेंस वही रहे। तो इसलिए बाहर वाले को आपने, हालांकि इसका भी ठीक ठाक रेजिस्टेंस था, आपने और ऐड कर दिया ताकि करंट उसके थ्रू कम से कम जाए, सारा करंट इसके थ्रू जाए और IR आपका I into R का जो की वैल्यू है वो सेम रहे। ठीक है, तो इस केस में आपका ऐसे जाएगा ये, बस इसमें कुछ कैलकुलेशन है नहीं।
सर ये केस में जैसे वोल्ट मीटर नहीं लगा था जब, तब तक तो करंट E/R था, और वोल्ट मीटर जब लगा उसके बाद तो वो वैल्यू तो चेंज होगी।
हाँ जी, मैं वही बोल रहा हूँ कि देखो करंट बढ़ गया मान लो,
पैरेलल में
देखते हैं, देख सोल्व कर लेते हैं। ये 5 है और वो मान लो, सॉरी ये आपका मान लो 2 ओम था, वो मान लो 2000 है, 2000। तो R equivalent equal to 2000 into 2, 2000 plus 2। तो 2000 के कंपैरिजन में 2 को हटा सकते हैं, ऊपर से कट गया, कितना आ गया, 2 ही आ गया। तो पैरेलल में जब आप लगा देंगे तो सिर्फ रेजिस्टेंस से खास खास फर्क नहीं पड़ेगा, करंट लगभग लगभग उतना ही रहेगा। तो करंट उतना ही रहा तो I into R उतना ही रहेगा, तो पोटेंशियल डिफरेंस जो इसके अक्रॉस था वही वही आपने नाप लिया, बात बन गई। लिखवाऊंगा ये बात?
करंट यहाँ से ज़्यादा जाएगा।
देखो वोल्ट मीटर कहाँ लगा हमारा, यहाँ पहले करंट I जा रहा था जब वोल्ट मीटर नहीं था, और potential difference across this will be IR, V equal to IR। अब आपने जब वोल्ट मीटर लगाया तो वोल्ट मीटर क्या करेगा, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस को बदलेगा। अगर यहां पे इसके कंपैरेबल रेजिस्टेंस होता तो इस करंट का कुछ हिस्सा वहां फ्लो करता, और जैसे ही वहां फ्लो करता ये वाला करंट आपका कम हो गया, ये वाला करंट कम हो गया तो IR कम हो जाएगा, पोटेंशियल डिफरेंस आपका घट जाएगा, जो नापना था वही घट गया। तो हमें क्या करना है, वोल्ट मीटर के रेजिस्टेंस को हाई रखना है, इसलिए एक एक्स्ट्रा रेजिस्टेंस आपने ऐड कर दिया, तो आपका वहां से करंट गया नहीं, वही करंट यहां से आया, तो V equal to IR ही आपका रहा। अब जो आपके सवाल बचे थे करंट इलेक्ट्रिसिटी में मेजरिंग डिवाइसेस के, गैल्वेनोमीटर, वोल्ट मीटर के, वो आप कर सकते हैं, एक आध ट्राई कर सकते हैं हम।
आज आपको ये शीट लेके जानी है, ध्यान रखना, क्लास के बाद डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। शीट आपके पास करंट वाली नहीं है, एक आध चैप्टर के आगे पीछे रखा करें। लिखिए सवाल आप, a galvanometer of 100 ohm resistance, ये नोट कर लिया गया। A galvanometer of 100 ohm resistance means RG, RG is 100 ohm, yields complete deflection. जो कंप्लीट डिफ्लेक्शन का करंट है वो 10 मिली एम्पियर है, मतलब जब 10 मिली एम्पियर फ्लो करेगा तब वो मैक्सिमम देगा। What should be the value of shunt RS कितना हो so that it can measure up to 100 milli ampere. दोबारा बोल रहा हूं, resistance of galvanometer is 100 ohm, at complete deflection it measures 10 milli ampere. ये बोल रहा है कि शंट कितना लगे कि वो मैक्सिमम जो मेजर्ड करंट है, मैक्सिमम मेजर्ड करंट 100 मिली एम्पियर कर सके। देखो गैल्वेनोमीटर को आप डायरेक्टली एमीटर में इसलिए भी यूज नहीं कर सकते क्योंकि वो स्मॉल करंट को मेजर करता है, है ना। इसने बोला कि 10 मिली एम्पियर पे वो मैक्सिमम पे आ जाएगा। अगर कोई करंट है जिसकी वैल्यू 100 मिली एम्पियर है वो मेजर करना है तो आपको गैल्वेनोमीटर को एमीटर बनाना पड़ेगा एक शंट लगा के। वो बोल रहा है कि शंट की कितनी वैल्यू रखूं कि इतना मैक्सिमम करंट वो मेजर कर सके, करंट राइट। ये सवाल अब करंट वाले चैप्टर का हो गया है, अगर बेसिक पार्ट समझ में आ गया है तो।
हाँ हाँ हाँ, गुड गुड परफेक्ट। देखो भाई, अगर करंट I flow कर रहा है तो आपको पता है कि उसका मैक्सिमम कितना है, 10 मिली एम्पियर। आपको नापना कितना है, 100। तो शंट के थ्रू कितना जाएगा, 90। अगर सिर्फ गैल्वेनोमीटर लगा होता तो वो 10 को नाप सकता है, ठीक है। अब आपने ये लगा दिया तो बहुत सारा करंट यहां से भी पास करेगा, तो वो सारा मेजर करेगा 100 मिली एम्पियर को। तो 10 वहां से गया तो 90 यहां से जाएगा, 90 यहां से जाएगा। इसका रेजिस्टेंस पता है 100 ओम, इसका निकालना है तो क्या दोनों के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस सेम रहेगा, क्योंकि दोनों पैरेलल में है, तो इसका IR और इसका IR बराबर रहेगा। तो आप 100 इंटू 10 मिली एम्पियर, 10/1000 equal to 90 milli ampere, RS 90 by 1000 गया, RS equal to 100 by 9, solve करेंगे तो 11.1 बना जाएगा।
समझ में आने के बाद आप सवाल कर सकते हैं। आप ये देखना, आप ये मत सोचना कि गैल्वेनोमीटर के अंदर तो 10 एम्पियर मिली एम्पियर गया है तो इतना कैसे नापा, क्योंकि कुछ यहाँ से गया है। तो ये पूरा का पूरा आपका एमीटर है, आपने अरेंजमेंट कर दिया ऐसा कि इस साइड गया है। अब आप रीडिंग ऐसे ले लेंगे कि 10 मिली एम्पियर को आप 100 मिली एम्पियर मानेंगे। अगर यहां से 5 मिली एम्पियर जाएगा तो फिर आपका उसका आधा हो जाएगा। ठीक, एक और करेंगे। Resistance of a galvanometer is G ohm. एक गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस G ओम है। It is used as a volt meter. उसको आप एक वोल्ट मीटर की तरह यूज करते हैं जिसकी रेंज है 1 वोल्ट की। Now you want to convert this volt meter into a bigger range of 10 volt range. आपको कितना रेजिस्टेंस लगाना पड़ेगा इन सीरीज टू गैल्वेनोमीटर? सुन लो सवाल। गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस G ओम है, G उसकी वैल्यू है। वोल्ट मीटर की जो रेंज है वो, सॉरी गैल्वेनोमीटर की सिर्फ ये लगा हुआ है तो इसकी रेंज इतनी है। आपको कन्वर्ट करना है कि वो 10 वोल्ट तक नाप सके, तो आप क्या करेंगे, कितना रेजिस्टेंस सीरीज में ऐड करेंगे। अगर सिर्फ गैल्वेनोमीटर लगा है, करंट I flow कर रहा है, potential difference across this will be I into G। साथ में आप ऐड कर देंगे कोई और G के साथ R भी, तो तब कितना हो जाएगा, तब I G plus R। पहले वाले केस की वैल्यू कितनी है, 1 वोल्ट है। अब वो बोल रहे हैं कि 10 वोल्ट हो जाएगी, तो आपको निकालनी है वैल्यू ऑफ are. आ रहा था नहीं समझ में आया? वोल्ट मीटर में गैल्वेनोमीटर प्लस रेजिस्टेंस और साथ में जिसके अक्रॉस आपको निकालना है तो इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा इसके अक्रॉस भी वही होगा, ठीक है ना। तो अगर वो 10 वोल्ट पहले 1 वोल्ट मेजर कर रहा था तब वो I into जी था, अब अगर R add हो गया तो I into G plus R हो जाएगा और 10 वोल्ट हो जाएगा। डिवाइड करेंगे I कटेगा, एक ही वेरिएबल बचेगा आपका, R in terms of G आ जाएगा।
9
कितना आंसर है? 9G, सही।
9।
एक और करेंगे, एक और करते हैं। वहां पे भी हम कर सकते थे इसको, बट गैल्वेनोमीटर समझने के बाद ज्यादा फील आती है इसकी। Galvanometer has a resistance Rg equal to 36 ohm. If a shunt of 4 ohm is added, then fraction of current that passes through galvanometer, कितना फ्रैक्शन ऑफ करंट गैल्वेनोमीटर के थ्रू पास करेगा? हाँ जी, 3.6। यहाँ पे करंट I है
1 by 10 10
1/10 आपका आंसर आया है। यहाँ पे करंट I गया है, उसका एक पार्ट यहाँ जाएगा, एक यहाँ जाएगा। लेट से I1 मान लिया, I2 मान लिया, तो I1 I2 क्या दोनों का अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस सेम रहेगा? तो I1 RG equal to I2 RS। अब I2 को आप मान लें, I2 is I1 RG by RS। Values दे रखी है, दे रखी है। RG 36 है, RS तो ये 9 I1 हो गया।
9
9 I1। Total current कितना हो गया? Total current I is I1 plus I2। I2 को आप पुट कर दें 9 I1, तो 10 I1 हो गया। Total current I, I1 equal to I by, sorry I1 by I is equal to 1 by 10। Clear है? ये सवाल जो रह गए थे मेजरिंग डिवाइसेस के, उनको ट्राई कर लेंगे, डाउट्स होंगे तो मैं ले लूंगा एकदम। आज इतना ही करते हैं, thank you.